नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, बहुत से भाई जब एम्पलीफायर बनाते हैं तो उनको बहुत से भाइयों को ये प्रॉब्लम आती है कि वो चाहते हैं कि 12 वोल्ट से, यानी कि जो डीसी से वो अपने एम्पलीफायर को चला सकें। तो एक इस तरीके का देखिए, एक आपको सप्लाई मिलती है। इस सप्लाई का क्या काम होता है, यहाँ पर अगर आप 12 वोल्ट की सप्लाई देंगे, यानी कि बैटरी लगाएंगे 12 वोल्ट की, तो यहाँ पर आपको जो सप्लाई मिलती है वो चौबीस जीरो चौबीस मिल जाती है। और इसकी वायरिंग भी देखिए काफ़ी आसान होती है। ये हमारा प्लस वोल्टेज है, ये ग्राउंड है, ये माइनस वोल्टेज है। और बैटरी की वायर हमारी इस कैपेसिटर पे लगती है। देखिए कैपेसिटर पे यहाँ पर देखिए, ये कैपेसिटर का जो माइनस पॉइंट है यहाँ पर देखिए माइनस लगेगा और यहाँ प्लस लगेगा, यानी कि बैटरी के माइनस और प्लस लगा के 12 वोल्ट, और आप जो है यहाँ पर चौबीस जीरो चौबीस की आपको सप्लाई मिल जाएगी। और इससे जो है आप कोई भी एम्पलीफायर चला सकते हो। यहाँ पर आप तीस पचपन चला सकते हो और आपका जो 200 वाट का 5200 जो आपका amplifier bord आता है वो भी चला सकते हो। यानी कि चौबीस जीरो चौबीस से जो भी बोर्ड ऑपरेट होता है वो यहाँ पर आप कोई भी बोर्ड को चला सकते हो, वो भी डीसी से। क्योंकि यहाँ पर जो है आप जैसे ट्रैक्टर वगैरह है या कार, कारों के अंदर जो एम्पलीफायर लगाते हैं तो वहाँ पर यही सप्लाई यूज करी जाती है बोर्ड को चलाने के लिए। क्योंकि इससे क्या है, हमें सिंगल वोल्टेज से यहाँ पर डबल वोल्टेज मिल जाती है। यहाँ पर हम जब 12 वोल्ट की सप्लाई देंगे तो यहाँ पर हमें चौबीस जीरो चौबीस की सप्लाई मिल जाती है। और यहाँ पर देखिए जो आईसी है, यहाँ पर ये देखिए पैंतीस पच्चीस यहाँ पर आईसी लगी हुई है। और ये हमारा ये सर्किट जो है, इसी सर्किट से जो है हमारा पूरा यहाँ पर ये बोर्ड जो है ऑपरेट होता है। तो दोस्तों इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से जाके आप इसे परचेस कर सकते हैं। और अगर आपको यहाँ पर ऑफलाइन भी कहीं मिलती है तो यहाँ पर जाके आप जो है इसे आसानी से ले सकते हैं। इसको डीसी सप्लाई बोलते हैं, ज़्यादातर इसको जो तीस पचपन डीसी सप्लाई बोलते हैं, तो आप मार्केट से जाके वहाँ ले सकते हैं। दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।